नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 19 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, शिशिर ऋतु है, माघ महीना है, कृष्ण पक्ष की चौदहवीं तिथि है, नक्षत्र श्रवण है, योग वरिया है। दिन का जो कर्ण है वह शकु है और जो रात का कर्ण है वह चतु है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट से लेकर चार बजकर उनसठ मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट से लेकर एक बजकर पाँच मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा शाम चार बजकर उनसठ मिनट से लेकर छह बजकर पच्चीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर उनचालीस मिनट से लेकर दो बजकर सात मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मकर राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है और हर्षल के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार थोड़ा सा जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपको स्वयं पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। मोटे तौर पर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आपका घूमना फिरना बहुत ज़्यादा हो सकता है। उस प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बातें बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है, लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप कोई स्पेंडिंग करते हो तो उसमें थोड़े से आपके खर्चे जा खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं, तो ध्यान रखिए किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी आज के दिन नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। खुद के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। दिन काफ़ी अच्छा है। उस प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप जॉबलेस हो तो उस, उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे समाचार आज के दिन आपको मिल सकते हैं। लेकिन स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। अगर आपने इसके पहले कहीं से कर्जा वगैरह लिया है तो उसका जो स्ट्रेस है वो आज आप पर बना रहेगा, तो थोड़ा सा सजग रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, काफ़ी अच्छा दिन है। आपका रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके साथ काफ़ी जो पूरा जो दिन है काफ़ी अच्छे तरीके से बीत सकता है। स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि।
तुला राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी हारमोनी आज के दिन बहुत अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह भी हो सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए बिजी डे साबित हो सकता है। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम जिसकी वजह से आपके जीवन की दिशा बदल बदल जाए, इस प्रकार के काम आज के दिन नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार मित्र परिवारों के साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी सी समस्याएं आ सकती हैं। आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे उसके ऊपर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हो उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन काफ़ी अच्छा है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। घूमना फिरना आज के दिन काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, खास करके घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। शरीर स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। थोड़ा स्ट्रेस आज आप पर बना रहेगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। दिन आपका काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है, उनके साथ मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकते हैं। आज का जो दिन है, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो उसी के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 19 फरवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।